हलो एवरिवन कैसे हैं आप वेलकम टू शिक्षाधाम हम एक न्यू चप्टर करने वाले हैं start 12th class के लिए और चप्टर का नाम है retirement of partner जो बहुत important है और believe me इतने easiest way से करेंगे न कि जब आप चप्टर करोगे तो आप खुद बोलोगे कि मेरे 6 marks तो पक्के हो गए तो चलिए start क करें start आज का topic जो है retirement of partner आज आपकी है इसकी third class जो बच्चे जिनकी first class है ना उनको दो classes पिछली देखनी पड़ेगी और जिन बच्चों ने मानलो admission कर रखा admission यानि term 1 का जो admission था ना जिनोंने करा हुआ है उनको तो कोई problem नहीं होने वाली लेकिन जिनको और admission करने का मतलब यह नहीं कि 100% पूरा आता हो थोड़ा बहुत ratio गुडविल उडविल पता हो तब बिल्कुल समझ में आ जाएगा लेकिन अगर आपने admission वगएरा नहीं कर रखा बिल्कुल भी term 1 का तो थोड़ी दिक्कत आ सकते है वो भी कोई दिक्कत नहीं है last class recorded है वो भी मैं आपको बता दूँगा बैक अप class में confirm हो जाएगा लेकिन हाँ आज वाली class में जितने बच्चे भी बैठे हैं ये मान के चलना के हमें समझ में आएगा अगर आप ये मान के यहाँ पे sitting करोगे कि पिछला रह रहा है क्या करवाया था नहीं करवाया था तीसरी class में नहीं आ सकती तो ऐसा कुछ भी नहीं है तो फिर आपको दिक्कत होगी तो 100% concentrate करके आपको ये मानना है कि ये topic तो हमें समझ भी आएगा और definitely आएगा आप देखोगे तो बिल्कुल simple topic है और एक तरीके से last concept ही है हमारा retirement का last नहीं अभी इसके आगे भी काफी questions होंगे तो retirement of partner की अगर मैं बात करूँ तो इसके अंदर basically क्या क्या चीज़े है हमें तीन ledger बनाने हैं एक बनाने हमें revaluation account और एक बनाने हमें partners capital account और एक तीसरा balance sheet बनाएंगे हमारे exam में 6 number का question आएगा जो हम आज सीखने वाले है इसी pattern पे रहेगा बस कुछ adjustment है वो तो अगले class में सीख लेंगे हम तो number one की अगर मैं बात करूँ तो first ledger जो रहेगा हमारा वो है हमारा revaluation अब sir revaluation देखो नाम से ही clear रहता है valuation का मतलब पता ही क्या होता है किसी चीज़ का आपको दुबारा से value calculate करना उसको बोला जाता है valuation ठीक है न जैसे मान लेते हैं कि आपका mobile phone है mobile phone आपने भले ही 20,000 का खरीदा 40,000 का खरीदा लेकिन आप बोलोगे न यार आप 20 का है तो 5-6,000 का 10 पंदर का बिख जाएगा तो जो दुबारा आपने value लगा है न उससे बोला जाता है valuation ठीक है न और आप जितने valuation बोलो या फिर re-valuation बोलो तो जब कभी भी अपने घर का ही समान का एक्जामपल ले लो आपके घर में गोल्ड पड़ाया सपोस करो तो आपके पैरेंट्स बोलते होंगे उस टाइम पे तो 5000 का लिया था लेकिन अब तो 50 का है तो आपने क्या करा उसका वेल्यूएशन लगाया अब उसकी वेल्यू चार लाक रुपे हो गई है तो इसका मतलब मेरे एसेट का वेल्यू बढ़ गया जिससे बिजनस को फाइदा है एक तरीके से है ना सिंपल और सेम ऐसे मैं बोलू मुझे किसी को लोन देने थे पांच लाक रुपे लेकिन ना अब मैं तीन लाक रुपे दूँगा तो यहां मेरा फाइदा है नुकसान है यहां भी फाइदा है ठीक है ना तो हमें यहां बस प्रॉफिट और लॉस देखना है ऐसा क्यों करेंगे यह अकाउंट बनाने का परपस क्या है और इसको ना हम एक और नाम से जानते हैं प्रॉफिट और लॉस अडजस्मेंट कई बार एक्जामन ना कन्फ्यूस करने के लिए बोलता है प्रॉफिट और लॉस अडजस्मेंट बना दो तो profit and loss adjustment जब बोला जाए तो यही account prepare करेंगे हम बनाने का purpose क्यों है हमारा chapter retirement है न तो x y z अगर 3 partner है इसमें से मान लेते हैं एक partner चला गये तो बाकी जो बचे वे दोनों partner है अपने business को जो आगे continue करेंगे वो सोचते हैं अब नए सीरी से करते हैं हमका पहले 3 था तो 3 की बात कुछ अलगी थी अब जब एक चला गया तो अब कैसे काम start करते हैं बिड़कुल नए सीरे से काम start करते हैं तो जब नए सीरे से काम start करते हैं तो यह जो दोनों partner है न यह सारे assets और liability का value निकाल लेते हैं दुबारा से तो इसलिए हमें बनाना पड़ता है क्या? Revaluation ठीक है न? Revaluation में इधर का side आपको पता है आपने बहुत ही starting से पता है कि यह debit होता है और यह credit होता है और debit side की अगर मैं बात करूँ तो debit side में सारे के सारे आपके expense होते हैं expense या फिर losses भी कह सकते हो है न? debit side में क्या होते है? expense या फिर losses भी कह सकते हो क्योंकि golden rule तो यही था कि आपके सारे expense और losses आएंगे और credit side की अगर मैं बात करूँ तो इस side में सारा का सारा आएगा income या फिर हम कह सकते हैं normal language में profit gain भी हो सकता है gain word भी सुनाओगा कुछ पूछ सकते हैं कि gain हो सकता नहीं तो gain भी हो सकता है तो sir यहाँ पे अगर हम देखें तो इधर सारे खर्चे अब देखो मैं आपको कुछ situation बता हूँ आप बताना कि debit में जाना चाहिए credit में मेरा building एक लाग से दो लाग रुपे का हो गया ठीक है तो एक लाग का benefit है या एक लाग से डेड़ लाग का हो गया तो कितने का benefit है बताओ पचास तो आप मुझे debit side में लिखना चाहिए या credit side में credit side में लिखना चाहिए कितने रुपे डेड़ लाग एक लाग या पचास अजार पचास सिर्फ profit प्रॉफिट वाले हिस्से को record करेंगे ठीक है न ऐसे ही मैंने कहा कि मेरा bad debts हो गया पचास अजार रुपे का तो किधर लिखना चाहिए debit side में लिखेंगे ऐसे ही अगर मैं बोलता हूँ मेरा creditor था उसको पैसे नहीं देना return back हो गए वो वो चले गए creditor दो तो किधर आएगा creditor मतलब liability और liability को पैसे नहीं देना तो मतलब फाइदा और फाइदा किधर आएगा credit side मैंने बोला मेरा assets जो है न मसीनरी पे 10% का depreciation लग गया तो आप जानते हो ना depreciation का मतलब क्या होता है value घट जाता है या बढ़ जाता है तो अगर depreciation लगा तो बताओ किधर जाएगा debit side depreciation के जैसा ये एक word होता है पता है क्या होता है appreciation अगर मैं बोलू कि मेरे मान लेते हैं furniture का value appreciate हो गया है तो बताइए इससे value क्या हुआ बढ़ गया या घट गया तो किधर दिखाएंगे credits है तो बड़ा simple सा account है यही concept हम follow करके चलेंगे तो यानि जो भी expenses या losses होगा two side लिखेंगे और जो भी income या profit होगा वो buy side लिखेंगे sir यहाँ पे जैसे मैं कुछ example लिख देता हूँ जैसे की bad debts example है वो question जब करेंगे ना तो यह तो मैं format prepare कर रहा हूँ और क्या हो सकता है depreciation, depreciation machinery पे होगा तो depreciation नहीं लिखना machinery लिखना machinery लिखना इसके बाद अगर मैं buy side का अब दो दो example से चलेगा ना क्या मुझे ज़रूरत है कि सारी बाते लिखने इस दो example से तो समझी आ गया है कि यहाँ क्यूं लिखा जा रहा है ना पूरा लिखने की ज़रूरत है नहीं और buy side की मैं बात करूँ तो buy side में लिखा जाएगा अगर हमारा appreciate होता है हो सकता है building ज़्यादा से ज़्यादा building तो बढ़ता है यह rate ठीक है नहीं मैं example ले लिया और कुछ भी हो सकता है buy side में any आपका liability liability क्या हो जाए decrease ऐसे word लिख दिया मेरे हिसाब से आपको अगर कोई problem है इसमें तो आप पूछ सकते हैं मैंने सारा example तो नहीं लिखा just एक मैं format कर रहा हूं तो format से बस आपको एक idea लग जाए tentative की हाँ हम एक revaluation account बनाएंगे और उस revaluation account को कैसे बनाया जाएगा और किस किस को consider किया जाएगा उसके recording clear है यहां तक ठेक है तो मैंने बोला तीन लेजर बना देंगे जिसमें से एक क्या था revaluation sir revaluation account बनाने से हमारा कोई ना कोई तो यहां पे profit loss कुछ ना कुछ तो होने वाला है ना अगर यहां आता है हमारा two में balancing figure तो यहां आएगा profit अगर हमारा आएगा buy तो इदे आएगा loss और यह profit and loss जो होता है ना जब partnership firm होता है तो इस पे पूरा अधिकार कुछ profit and loss हो उस पे पूरा अधिकार partner का होता है पूरा rights किसका होता है हमारा partners का तो यहां पे जो भी profit हुआ जितने भी partner है बट जाएगा अब मान लेते हैं x में y में और z में सर अब एक example और doubt मन में यह आता है सर मान लेते हैं x y z था x y z इसमें से z चले गिया तो 2 में बाटेंगे या 3 तो यह 3 बाटेंगे main है कि 3 बाटेंगे तो but obvious है 3 बाटेंगे तो यह किस ratio में बटेगा पता है आपको old ratio में बाटा जाएगा थोड़ी बहुत आपको knowledge होनी चाहिए कि old ratio क्या होता है ratio से कैसे calculate करते हैं ये सारी चीज़े तो आपको पता होगी ठीक है loss होगा तो again ये किस में बटेगा loss ये भी तीनों में किस ratio में old ratio तो मैं थोड़ा start कर रहा हूँ यहाँ पर old ratio है ये और वो ने लिखा मैंने old ratio है ठीक है न तो ये था हमारा revaluation रिवेल का दूसरा नाम क्या है profit and adjustment एक नंबर में अगर one liner question आता है तो इसका nature पूछा जा सकता है तो nature इसका पता ही क्या होगा nominal इसका nature होगा हमारा nominal तभी तो यहाँ पर देखो all expenses are debit and all income and gain are credit जहाँ expense और income की बात हो वो कौन सा account कहलाता है nominal account कहलाता है clear यहाँ तर अगले point पर चलते हैं partners capital पर हमारा second account रहेगा partners capital इसको ध्यान से देखेंगे बहुत simple account है मान लेते हैं एरा जम्शन यह है कि हमारे पास पहले से तीन partner है इसलिए तीन column ड्रो कर रहा हूँ क्योंकि दो होगा तो एक चला जाएगा तो firm ही बंद हो जाएगा फिर तो क्योंकि कम से कम तीन partner होना चाहिए example के तोर पर ले लेते हैं x y and z x y and z और उपर लिख दिया हमने partners capital आपको exam में format बड़ा ध्यान रखना है because of क्योंकि पहले तो mcq में आपका तो नॉर्मल ही हो गया था अब आपने format ध्यान रखना है partners capital एक चीज आपको ध्यान रखना है partners capital जो होता है आपको अगर मैं बोलू capital तो आप मुझे बताईए capital आपने balance sheet में ही देखा होगा और balance sheet के कहां देखा होगा आपने liability और liability को अगर मैं पूछूं किस side दिखाना चाहिए तो जवाब होता है credit side इतना तो पता है हर किसी को जी partners capital या कोई भी capital हमारे लिए होता है liability और liability को कहां दिखाना चाहिए credit में दिखाना चाहिए ये छोटी सी जनगरी पता है अब आपको एक और point पता होना चाहिए कि अगर liability बढ़े तो हमें करना चाहिए credit और अगर liability घ्टे तो हमें करना चाहिए debit ये बहुत starting में ही हमें सिखाया जाता है तो liability अगर बढ़ता है तो हमें क्या करना पढ़ेका credit क्यूकि इसका side credit वाला है और liability अगर घटता है तो क्या करना पढ़ेगा क्यूंकि ये हमारा side credit वाला है उसका opposite reaction पड़ता है same अगर मैं building को लूँ तो आप सोच ये building क्या होता है asset अगर मैं बोलता हूँ कि building का assets है तो इसका side क्या होगा debit तो अगर मैं बोलू ना building बढ़ेगा तो आपको क्या करना होगा पता है debit करना पड़ेगा ठीक है ना और अगर मैं बोलू building घटेगा तो क्या करना पड़ेगा यानि simple सी बात है कि जो side होता है ना decrease में side बदल जाता है और आपको पता है कि assets में जो चीज़े हैं वो क्या है हमारे debit और जो liability में वो क्या है credit तो अब मैं simple सी बात कहता हूँ ये मेरा partner's capital है थोड़ा ये particular और ये particular अगर partners capital की बात करें तो इधर के side वाला debit है इधर के side वाला credit है अगर मैं बढ़ने की बात बोलूँ किसी भी reason से partners का capital बढ़ जा है तो मुझे two side में दिखाना चाहिए या buy side में हमारे पास दो side है देखो एक debit है और एक credit है मैंने बोला किसी भी reason से partners का capital बढ़ रहा है तो partners का capital बढ़ रहा है मतलब क्या हुआ हमारा partners के capital को बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा credit तो किसी भी reason से बढ़ेगा तो मुझे करना पड़ेगा credit partner को salary दिया तो कहां लिखेंगे credit में partner को commission दिया तो कहां लिखेंगे partner को मैंने profit का हिस्सा दिया तो कहां लिखेंगे credit में अगर partner को कोई मैंने extra मान लेते है benefit दे दिया, bonus दे दिया, कुछ और दे दिया तो कहां हैगा credit में तो very simple सी बात है कि partners का capital credit कब होगा जब partner को कुछ मिलेगा और जब partner से कुछ हमें लेना हो तो हमें debit दिखाना पड़ेगा अब debit कब-कब हो सकता है partner ने drawing करा तो drawing आपको पता है na drawing की वज़े से क्या होता है capital कम होता है तो उसे कहां दिखाना पड़ेगा debit में और same interest on drawing की वज़े से भी partners के capital कम होता है तो उसे भी debit दिखाते है, ठीक है न, तो यहाँ पे कुछ reasons है, जिसके वज़े से partners के capital बढ़ सकते हैं, घट सकते हैं, वही show करना है, सबसे पहले मैं यहाँ पे जो सबसे starting में लिखूंगा, यहाँ पे buy side में थोड़ा space कम मैंने लिया यहाँ पे, मैं short form में लिख देता हूँ balance bd लिख देते हैं, ठीक है, balance bd, यह मैंने तीनों partner का लिख दिया, यह balance bd कहां से ढूंडेंगे हम, पुरानी balance sheet के अंदर जो भी amount होगा न, आपके पास जब question होगा, तो question पता है कैसे होगा, आपको एक पुरानी balance sheet given होगी, पूरे question में एक पुरानी balance sheet given है, और उसके नी liability को पैसे नहीं देने, furniture घट गया है, तो यह adjustment हो गया, अब balance sheet के अंदर हमारा capital भी तो होगा न, उसी capital को यहां plot करेंगे, जो होगा balance bd, ठीक है, अब इसके बाद क्या-क्या हो सकता है, इसके हिस्से में और क्या-क्या जा सकता है, तो मैं अगर बात करूँ तो partner को और क्या मिल सकता है, मिल सकता है, reserve, reserve का पैसा मिल सकता है, मैंने short form में लिखा है, आपने पूरा लिखना है, किसको मिलेगा, सबको मिलेगा जी, reserve के बाद और क्या मिल सकता है, revaluation का profit, मैं rp लिख रहा हूँ, sir, revaluation का profit, यहां से जो निकाला है, इस side में जो निकला वो क्या था, revaluation का, उसी profit को हमें उधर दिखा रहा है है ना क्यों दिखा रहा है इधर क्योंकि भई पार्टनर को मिल रहा है ना पार्टनर को मिल रहा है तो very simple हमें credit करना पड़ेगा और क्या हो सकता है workman compensation reserve ये क्या होता है इसके उपर मैं बाद में discuss करूँगा workman compensation reserve सबका मैंने abbreviation लिखा है मैं बोलता जा रहा हूँ कोई doubt होगा तो आप पूछ सकते हैं ठीक है ना कोई doubt होगा तो पूछ सकते हैं आगे question में कहता है workman compensation reserve के बाद और भी कुछ मिल सकता है कि पार्टनर को बिलकुल पार्टनर को salary भी दिया जा सकता है हाला कि इस chapter में salary commission commission नहीं होगा जो चीज़े होगा मैं वही plot कर रहा हूँ कि बार बार जो चीज़े दिखेंगी ठीक है ना और एक और point हो सकता है profit and loss लिखा है मैंने तो अब आप मुझे अपने दिमाग से बताओ profit and loss का मतलब होता है तो profit ही है तो इस side में मैंने profit वाला part लिखूँगा या loss वाला part profit वाला क्यूंकि profit से उसका capital क्या होगा बढ़ेगा है ना अब बात करने two side में क्या सकता है two drawing आ सकता है drawing तीनों में कभी नहीं आएगा जो करेगा उसी के account से deduct होगा अब x ने लिए है तो x से y ने लिए है तो y से drawing के बाद अगला क्या हो सकता है हमारा loss ठीक है ना तो loss भी धर आएगा मैंने इधर भी लिखा profit and loss कुछ बच्चे पूछ पूछ के परिशान कर देते हैं सर दोनों side कैसे आ गया भाई ये वाला जो है ना वो क्या है और ये वाला क्या है profit है और क्या हो सकता है कई बार कुछ ऐसे assets भी होते हैं हमारे balance sheet के अंदर जो की नाम मातर का होता है जिसे fictitious assets कहते हैं जैसे की advertisement suspense account करके balance sheet के assets में आपको दिखेगा तो balance sheet में जब advertisement suspense account दिखता है ना तो वो बिकार assets है किसी काम का नहीं है तो partners capital को कम कर देते हैं उससे यहाँ पर आ जाएगा एक advertisement suspense account अगर given हो तो कहा होगा ये given ये given होगा asset side में अब मुझे एक चीज और बताना loss balance sheet में कहा given होता है loss balance sheet में किस side given होता है asset side ठीक है ना किदर होगा assets और profit किस side given होता है liability side ठीक है इस बात का ध्यान रखना अगर आपको asset side में दिखता है profit and loss का balance तो आप समझ जाना जी ये तो loss है और वो loss हम distribute कर देंगे और किस में बाटेंगे हम partners capital में और debit में बाटेंगे या credit में debit में बाटेंगे अभी तक जितने चीजे बाटी गई है वो सारी के सारे चीजों का अगर मैं बोलू तो ये सारा का सारा काम है old ratio में यहां तक कोई समस्या है तो बताईए यहां तक कोई भी problem है तो बता सकते हो फिर मैं आगे चलू नहीं तो यहां तक कोई दिक्कत है क्या और पी रीवेल्वेशन प्रॉफिट सैम ऐसे मैंने यहां आरेल ली लिखा आरेल क्या होता है रीवेल्वेशन लॉस समझ में आ रहा है पूरा अब बात करते हैं सर रेटायर्मेंट तो अभी तक हुआ नहीं अब जो मैं पोइंट करने वाला हूँ वो रेटायर्मेंट का मतलब होता है एक तो उसका सारा हमें पैसा दे दो including goodwill ठीक है न यानि उसको premium देना पड़ेगा हमें premium in the sense उसे goodwill देना पड़ेगा क्यों उसे goodwill देंगे क्योंकि जब नया partner आया था तो अपने साथ premium का पैसा ले कर के आया था admission के time पे जो पहला पुराना chapter है अब जब कोई partner जाएगा तो वो अपने साथ मान लेते हैं x y और z है z retire हो रहा है तो z जब जाएगा ना यहां से तो वो क्या-क्या लेके जाएगा एक capital और plus good will दोनों चीजे लेके जाएगा वो capital का मतलब कौन सा capital balance बीडी लेके क्या चला जाएगा नहीं यह सब total करने के बाद last की capital की बात कर रहा है इसके हम अब good will की treatment की बात करें तो good will जो होगा ना वो लेके तो जाएगा और इस good will को कौन देगा x देगा और y देगा दोनों मिलके देदेंगे जब x और y इसको good will का पैसा देंगे तो x और y एक journal entry और एक partners capital में adjustment भी करेंगे अब मिलेगा किसको पहले तो यह decide करो मिलेगा किसको z को मिलेगा तो z का capital पे impact पड़ेगा या नहीं पड़ेगा बताओ पड़ेगा ना तो z के capital क्या होना चाहिए credit या debit credit सोच के क्या होगा क्योंकि उसे मिलेगा तो क्या होगा credit तो buy side में लिखेंगे और z का capital credit कौन करेगा दो partner मिलके तो हम लिखेंगे यहाँ पे x और थोड़ा space काम है जब मैं पूरे पूरे question करूँगा तब समझ में आ जाएगा और ये z में आ जाएगा ये z में आ गया कोई doubt यहां तक बताईए और मिलक इसको z को और दिया जब इन दोनों ने तो इसके capital पे भी तो impact आएगा क्या होगा इसका capital बताओ कम होगा कम होगा मतलब debit तो debit side में मैं लिखूँगा किसकी वज़े से to z z capital और यहां भी आ गया और यहां भी आ गया यहां तक कोई दिक्कत main adjustment जो अभी करवाया न यही है main adjustment जो अभी हमने समझा है यही है और adjustment क्या है simple सा logic वाली बात है भाई तू z जा रहा है तो तेरे account को क्या कर देते हैं credit और दे कौन रहा है x और y तो उसके account को कर देते हैं debit यहां पे जो account है अब एक main point सब्सक्राइब न देखो last last में क्या होता है हम शुरू में starting में अच्छे से समझ लेते हैं last last में एक छोटी से दिक्कत आ जाती है last point अच्छे से देख लेना अब totaling करेंगे totaling जो करेंगे न सबसे पहले उसका total करेंगे जो partner जा रहा है अब यहां पे देखा जाए तो कौन सा partner जा रहा है make according मैंने example में तो सबसे पहले total इसका होगा इसका मैंने यहां total किया इसके बाद इसका total मैंने इधर लिखा मैंने क्या बोला rule अगर तीनों partners capital में से total करना है तो सबसे पहले total किसका करना पड़ेगा जो partner retiring है और total करने के बाद यहां जो भी balancing figure आएगा अगर मैं यहां लिखूं balance अगर मैं यहां लिखूं balance cd तो इसका मतलब पता ही क्या है balance cd का मतलब यह रहेगा अभी जाना ही नहीं चाहरा यह cd का मतलब क्या होता है carry down मतलब आगे चलेगा अब मुझे इसे रखना तो है नहीं तो इसलिए मुझे यहां पे इसके balance को CD तो नहीं लिख सकते है ना यहाँ पे CD तो नहीं लिखा जाएगा तो sir क्या लिखोगे यहाँ पे मैं इसको पैसे दे के रफा दफा कर दूँगा पैसे दे के रफा दफा करूँगा भई लो पैसा और जाओ अगर यह बोलता है कि मैं भी रुकूंगा तो क्या आएगा balance CD वैसे बोलेगा इनी retirement के concept में अगर यह जा रहा है तो इसको क्या दे देंगे bank अगर bank में balance नहीं है तो किस से दे देंगे cash अब firm के पास मान लेते है partnership firm के पास इतने पैसे है नहीं कि इसको एकदम से दे पाए तो हम इसको से request करके ये भी बोल सकते हैं कि Z भाई साब हम आपको अभी पैसे नहीं दे पाएंगे हम आपको थोड़े समय के बाद पैसे दे देंगे और थोड़े समय के बाद जब देने की बात आएगे ना तो firm के उपर liability आ जाएगा और क्या बन जाएगा वो यहां तक पहले समझ में आ रहा है यानि CD तो नहीं आएगा मैं कौन से partner की बात कर रहा हूँ X या Y या Z की अब यहां पे अगर उसे bank से पैसा दे रहे हैं तो मेरा bank balance कम हो जाएगा या ज़्यादा कम हो जाएगा cash से देंगे तो यानि double entry समझा रहा हूँ यहां पे तो cash bank है वहाँ अगर loan हुआ तो ना तो cash कम होने वाला ना ही bank कहा impact आएगा liability में एक आ जाएगा Z loan के नाम से समझ में आ रही है बात आपको अब partner को ऐसे भी तो समझाए जा सकता है भाई एक काम करो मान लो तुम्हारा एक लाग रुपया आता है तो हम ये भी तो कह सकते है कि 50,000 ले लो और 50,000 बाद में ले ले ना दोनों बाते हो सकती है ना तो 50,000 के लिए क्या word use करूँगा cash या bank और 50,000 के लिए क्या word use करूँगा loan ये समझ में आई बाता आपको क्योंकि जादा से जादा बच्चे गलती यहीं करते है कि sir loan करें क्या करें अब दूसरा पहले ये समझ में आ गया कब loan का मतलब क्या है cash कब करेंगा bank अब बच्चे question पूछते है sir question में तो कुछ बोला ही नहीं है कि इसको पैसे देने भी है या नहीं देने नहीं बोला question में कोई information ऐसे situation में जब ना बोला जाए तो अगर आपके पास balance available है तो दे के खतम करो bank से दो और खतम करो otherwise आप इसको loan मान लो यानि जब बोला ही नहीं गया तो student की मर्जी कि loan बनाओ या bank करो अब जैसे मान लेते हैं कुछ नहीं बोला गया question और classroom के अंदर काफे सारे बच्चे हैं किसी ने bank से करा किसी ने loan का तो सब का answer ठीक है उस वहाँ पर ऐसे मत बोलना कि मैंने तो bank से करा तेरा loan से गलत है तेरा दोनों ही ठीक है वो ठीक है न वहाँ पर तो यहाँ पर मैं retiring partner के लिए word लिखना चाहता हूँ यहाँ पर या तो मैं लिख सकता हूँ bank ठीक है और दूसरा cash ना लिख के मैं लिख देता हूँ loan ठीक है और बाकी के दोनों partner क्या रहेंगे या यह भी जाना चाहते हैं रहेंगे तो जब कोई partner रहता है तो उसके balance को हमें bank अगर लिख दूँआ तो निकल जाएगा वो तो तो क्या लिखना चाहिए तो बाकी बचे वे partner के लिए लिए लिखेंगे balance cd और यह आ जाएगा हमारा cd और बाकी balance partner का कैसे आएगा cd इनका total करके balancing figure निकल जाएगा normally जैसे आपको balance करते हो कोई दिक्कत यहां तक यहां तक कोई problem तो हमने देखा revaluation account और revaluation के साथ-साथ मैंने देखा partners capital थोड़ा सा partners capital है मैंने abbreviation use किया है short firm use किया है मैं clear करता गया साथ-के-साथ यहां तक कोई issue आगे हमारा third आता है balance sheet ठीक है ना third point क्या आता है हमारा तो हम balance sheet की भी बात कर लेते हैं balance sheet में कुछ भी नहीं है जो 11 वी class में आपने पढ़ा हुआ है वो ही रहेगा हमारा balance sheet में balance sheet की हम बात करते है balance sheet में देखा जाए तो इस side क्या होगा liability और इस side क्या होगा assets सिर्फ मैं मोटी-मोटी बाते बता रहा हूँ balance sheet में वो सारी चीज़े मैं लिखूँगा assets, building, plant वो तो पता ही आपको उसको कह लिखने के ज़रत है तो अब liability में जो यहां से निकल के आया है न point सबसे पहले तो यह आ जाएगा इधर capital के format में और यह balance sheet बताओ before retirement है या after retirement after retirement जब after retirement balance sheet है तो कितने partner होगे दो तो 2 का capital हैगा X और Y और maybe possible है कि Z का loan आ जाए अगर Z का loan आया तो हम उसे यहां दिखा देंगे Z loan के नाम से ठेके न आप पूरा column बना लेना प्रॉपर तरीके से नोट करोगे उसके बाद balance sheet में और भी क्या चीज़े हो सकती है और क्या हो सकता है हमारा creditor हो सकता है यहां पर outstanding हो सकता है एक sector आपको पता है balance liability क्या होता है वो ज्यादा लिखने की जूरत नहीं है यानि यह वाला account किस से connected है partners capital से partners capital किस से connected है balance sheet से asset side में क्या आएगा asset side में आएगा cash का balance और bank मैं सबसे पहले इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि यह important है sir क्यों important ही यह cash bank क्योंकि इसमें से कुछ minus हो सकता है क्या minus हो सकता है जो partner जा रहा है उसका पैसा या तो आप कहीं बाहर working note पे minus करिए या यहीं पे minus कर देजिए paid के नाम से retiring partner को z को जो paid किया है उसके नाम से minus करके फिर final account दिखा दीज़ simple से बात है ठीक है न या फिर आप cash account बनाना चाहते है तो बनाईए नहीं तो जुरुत नहीं है मेरे साब से cash account इसके बाद क्या आ सकता है और कुछ डाल देते हैं जैसे building debtor ये हमारा सारा का सारा क्या है balance sheet और दोनों side अगर total आता है तब जाके आपको exam में पूरे 6 number मिलेंगे अब सर 6 number का question आएगा पहले ये 8 का आया करता था अब 6 का आएगा तो हमारे time पर ऐसा क्यों हो रहा है आपके time पर syllabus भी तो cut आया पहले adjusted capital भी आया करता था अब adjusted capital नहीं है तो सर 6 number में क्या रहता है scenario 2 number का ये 2 number का ये और 2 marks का ये रहेगा ठीक है न अब सर कुछ बच्चे बोलते हैं सर हमने तो पूरा question करा 6 number का अगर ये सही है तो आगे check होगा ये ध्यान रखना ये सही है क्योंकि आपने मालो यही गलत कर दिया भाई अगर आपने यही गलत कर दिया तो examiner को पता है partner's capital तो 101% गलत ही होगा और partner's capital गलत होगा तो उसे ये भी पता है कि balance sheet भी तो ऐसा situation में अगर ये गलत होगा न तो 6 में से examiner की मर्जी है 2 number दे 3 number दे वो उसके उपर totally depend करता है समझ मैं आई बात आपको जो step marking है क्योंकि आपको पूरा लिखना होगा तो फटा-फट से एक बार आप format note करिए हाँ अगर किसी को कोई भी doubt लगता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं retirement में इसका main point देखो main point मैं highlight भी कर देता हूँ ये main point है premium वाला main point premium और एक बात और goodwill हमेशा किस ratio में बटेगा पता यहां gaining ratio में किस ratio में बटेगा ये gaining ratio gaining ratio फटा-फट note करिए भाँ झाला किस वाला किस्त आप आपने झाला किस दूछ सकते हैं किसी लगत इंग झाला किस्तों किस्तों आपनावा आपने वालगते हैं झाल झाल